उपरोक्त पंक्तिया बल्या के अमिट इतिहास को बतलाने के लिए काफी है जहां की जनता ने अंग्रेजी हुक्मरानों की एट से एट बजा डाली और अपने इन्ही तेवरों के कारण बल्या बागी बल्या कहलाया दरसल किस्सा अगस्त 1942 का है जब रास्ट पिता महत्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ों अंदोलन की घोशना करने और तदो उपरांत उनकी नजरबंदी के बाद देश में जना क्रोश फैल गया चारों तरफ अंग्रेजों भारत छोड़ों के नारे लगने लगें जना क्रोश भी ऐसा कि इसे भारत का ध्वितिय स्वतंत्रता संग्राम कहे तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी इस जना क्रोश से बलिया कहां अचूता था 9 अगस्त 1942 की सुबह बलिया के बागी तेवरों की बानगी बन कर आई बलिया के अलग-अलग तहसीलों में लोग इकठे होने लगें जगा-जगा तिरंगा लहराया जाने लगा भीड का उनमाद इतना था कि पुलिस को कई बार लाठी चार्ज करना पड़ा पर भीड तो जैसे स्वाराज के लिए मतवाली थी ट्रेनों में भर-भर कर जनता शहर की तरफ आने लगी सबको स्वाराज चाहिए था और जेल में बंद निताओं की रिहाई भी तबके ICS और बल्या जिले के तक कालिन कलेक्टर जगदिश्वर निगम को लगने लगा कि अब बल्या को आजात किये बिना माहौल बदला नहीं जा सकता जिसके बाद उन्होंने निन्ने लिया और बल्या जिले का फाटक खुलवा दिया तथा जेल में बंद अंदोलनकारी निताओं चित्तु पांडे जादा मोहन सिंह महानन्द मिश्र हादी को रिहा किया साथ ही साथ चित्तु पांडे से निवेदन किया कि अब आप ही इस जना कोश को संभाले इस प्रकार 19 अगस्त 1942 को एक स्वतंत्र बल्या प्रजातंत्र सरकार का गठन हुआ जिसके सासना ध्यक्ष बने सेरे बल्या चित्तु पांडे इस सरकार ने 14 दिनों तक बलिया पर हुकूमत की सेरे बलिया की उपाधी चित्तु पांडे को स्वैम पांडे जवाहन लाल नहरू ने दी थी बलिया के इस बागी तेवरों से अंग्रेजी हुकूमत का होस्ला पस्त होने लगा साथ ही भारतिय स्वतंतरता संग्राम का सबसे महत्यपूर दौर भी आरंभ करने में बलिया की क्रांती का हमिट योगदान रहा हरी मोहन उपाध्याई की रिपोर्ट बॉर्डर इंडिया